College का नाम, college की अपॉर्चुनिटीज, college के अंदर क्या क्या चीजें तुम्हें एक्सपीरियंस करने को मिल रही हैं, वो ज्यादा रेलेवेंट है वर्सेस तुम कौन सा कोर्स यहाँ पे अडॉप्ट कर रहे हो। अब Class 12 में तुम्हें पता है तुम बीए प्रोग्राम करने वाले हो, बीकॉम ऑनर्स करने वाले हो, तुम्हें नहीं पता। तुम्हें इन दोनों के कोर्स स्ट्रक्चर पढ़ के भी नहीं पता लगेगा कि तुम करने वाले हो या नहीं करने वाले हो, तुम्हारा इंटरेस्ट लाए करता है या नहीं लाए करता। इसलिए अपने को अभी ये सोचना, आप देखो यार 90% वर्सेस 98% जमीन आसमान का फर्क है। तुम कहोगे सर 90% तो चलो एक बार को मैं एम कर लूं, 98% कैसे लेके। हेलो एवरीवन, क्या हाल है सभी के। My name is Gokul Chhabra, मैं Ramjas pass out of 2018 और यार मैं तुम्हें यहाँ पे थोड़ा करियर गाइडेंस के बारे में थोड़ा बताने आया हूँ। बताने आया हूँ क्या तुम्हें गलतियां अभी नहीं करनी चाहिए। देखो यार मेरी तरफ से ना अच्छा हुआ कि तुम्हारे Class 12 के बोर्ड एग्जाम्स थोड़े पोस्टपोन हो गए हैं। हुआ वो कोविड की वजह से, वो अलग बात है। कोविड से याद आया है, hope all of you are doing fantastic, all of you are safe. और यार जिसके घर भी कोई भी केस आया है, I am sure सब रिकवर कर रहे होंगे एट अ गुड पेस। तुम्हें ये बात समझनी पड़ेगी कि यार जो भी हमें बताया जा रहा है ना करियर गाइडेंस के बारे में या कॉलेज एंट्री के बारे में, कॉलेज एडमिशंस के बारे में, वो थोड़ी आधी अधूरी इंफॉर्मेशन है, उसके बारे में थोड़ा बात करने आए हैं। तो अच्छा हुआ Class 12 के बोर्ड एग्जाम्स थोड़े से पोस्टपोन हो गए, तुम्हें बहुत ज्यादा एम्पल टाइम मिल गया है बीच में एंट्रेंसेस के लिए प्रिपेयर करने का, Class 12 के बारे में रिकैलिब्रेट करने के लिए अपना थॉट्स कि यार मैं फाइनली मेरे को किस कॉलेज में एडमिशन लेना है। देखो यार जब हम Class 12 ज्वाइन करते हैं ना, स्टार्ट करते हैं, तो हमें लगता है भैया Class 12 में तो फोड़ देंगे, बहुत बढ़िया परसेंटेज लेके आएंगे। यार इस केस में ना एक एंड गोल हम हमेशा भूल जाते हैं और उस एंड गोल के बारे में लास्ट के 2-3 महीने बात कर रहे होते हैं। वो एंड गोल है कि यार Class 12 में आपको मार्क्स लाने हैं एक अच्छा कॉलेज लेने के लिए। ये बात सही है। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे बोलेंगे कि यार अच्छे मार्क्स आ गए ना तो अच्छा कॉलेज अपने आप मिल जाएगा। देखो यार ऐसा नहीं है, आपको एक स्ट्रैटेजिकली एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन लेना पड़ेगा अपनी लाइफ के अंदर। आपको कौन से कौन से कॉलेजेस में अप्लाई करना है, उनके एडमिशन फॉर्म निकलने शुरू हो गए हैं, कौन सा कॉलेज सिर्फ Class 12 के बेसिस पे तुम्हें एडमिशन देने वाला है, कौन सा कॉलेज कॉलेज एंट्रेंसेस के बेसिस पे तुम्हें एडमिशन देने वाला है। आप मानोगे नहीं, when I pass out in 2015 इतनी अनअवेयरनेस थी यार, हमें पता ही नहीं था कोई एंट्रेंस करके भी कोई चीज़ होती है। हमें बस ये था बस 2015 में वही अपना मार्क्स अच्छे ले आओ, देखेंगे delhi university जाएंगे, पंजाब यूनिवर्सिटी जाएंगे, तो मार्क्स डिपेंड करते थे, मार्क्स डिसाइड करते थे कि तुम किस कॉलेज में जाने वाले हो। देखो यार एडमिशन प्रोसेस पूरा पूरा ना इवॉल्व हो रहा है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 के तहत मेजर यूनिवर्सिटीज में देखो यार 98% से ज्यादा यूनिवर्सिटीज की मैं इंडिया के अंदर बात कर रहा हूं, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस को अभी हटा दो, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज सारे के सारे एडमिशन अपना एंट्रेंस बेस पे लेती हैं। और यार दुखद की बात तो ये है 90% स्टूडेंट्स को पता ही नहीं होता कि एंट्रेंस बेस्ड होता क्या है। एंट्रेंस बेसिस के ऊपर भी हमारे कॉलेज में एडमिशन हो रहे होते हैं। क्या आपको पता है अभी Class 12 के बोर्ड एग्जाम्स आपके हुए नहीं है और एज ऑफ टुडे मई चल रहा है अभी, मई 10 मई 11 होगा आज। As of today Christ University ने अपना एडमिशन प्रोसेस चालू करके खत्म भी करने वाला है वो जून के अंदर। तो तुम समझ लो, just like Christ University there are so many universities within India जो मैटर नहीं करते Class 12 में तुम्हारे कितने मार्क्स आए, वो वैलिडेशन के लिए जरूर चाहिए होंगे, एक प्रूफ के लिए जरूर चाहिए होंगे, बट यार सिर्फ Class 12 के बोर्ड्स के एग्जाम्स के बेसिस पे उनमें एडमिशन सिक्योर जरूरी नहीं है हो रहा हो, तो उसके बारे में तुम्हें अवेयरनेस होनी चाहिए। बहुत मेजर जो मिथ, मेजर जो गड्ढा जो जिसमें तुम्हें नहीं पड़ना है वो ये है कि तुम्हारे पेरेंट्स, तुम्हारे रिलेटिव्स, तुम्हारे गाइड्स तुम्हें क्या गाइड करते हैं कि what do you want to pursue. They expect you, the society expects you कि तुम Class 12 में ही जान लो कि तुम्हें करना क्या है। मुझे मैनेजमेंट में जाना है, मुझे लॉ में जाना है, मुझे BBA, BMS, miscellaneous courses करने हैं, जैसे अपना साइकोलॉजी ऑनर्स हो गया, हिस्ट्री ऑनर्स हो गया, ये सारे ह्यूमैनिटीज वाले लेते हैं हमारे, जर्नलिज्म हो गया, आर्किटेक्चर हो गया, तुम्हें करना क्या है। तो वो क्या करते हैं, तुम ये डिसाइड कर लो, वो ऐसा बोलते हैं स्टूडेंट्स को, तुम ये डिसाइड कर लो कौन से कोर्स में जाना है, कॉलेज तो अपने आप कोई ना कोई अच्छा टारगेट तुम कर ही लोगे। बट नहीं यार, ये अप्रोच बिल्कुल एब्सोल्युटली रॉन्ग है। इस अप्रोच से दिमाग सिर्फ खराब होता है, कई अच्छी कॉलेज में एडमिशन होने के चांसेस हमारे इनफैक्ट इस अप्रोच से कम हो जाते हैं। 98% जनता will ask you to choose among these courses. वो कहेंगे एक कोर्स डिसाइड कर लो और सोच लो, एक्सप्लोरेशन कर लो, इंटरनेट पे सर्च कर लो, किसी से बात कर लो और देख लो कौन सा कोर्स तुम्हें परस्यू करना है आफ्टर Class 12। देखो यार, ये लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग होना तुम्हारे लिए इस लेवल पे, तुम्हारे सीनियर बैच जो कॉलेज में पहुंच चुका है उनके पास भी नहीं है कि उन्होंने सही कोर्स लिया भी है या नहीं लिया। तो यार अभी तुम Class 12 में you are at a very nascent stage, immature stage पे हो। अभी तुम सबसे ये एक्सपेक्ट कर लेना, नहीं हमें पता है जी मेरे को तो लॉ करना है, मेरे को तो क्लैट देना है, नहीं मेरे को तो बीबीए करना है, बीकॉम ऑनर्स करना है, बीकॉम प्रोग्राम करना है, ये बेवकूफी है। और मेयरली कोर्स स्ट्रक्चर को पढ़ के तुम अंदाजा लगा ही नहीं सकते उस कोर्स का आगे फ्यूचर क्या है, अपॉर्चुनिटीज क्या देने वाला है, समझ रहे हो। तो यार एक बहुत बड़ा डिलेमा, एक बहुत बड़ा क्वेश्चन यहाँ पे निकल के आता है कि हम कोर्स की तरफ जाएं या कॉलेज की तरफ जाएं। देखो यार रियलिस्टिकली जब तुम्हारे Class 12 के बोर्ड एग्जाम्स खत्म होते तब तुम एडमिशन प्रोसेसेस में आते, delhi university, punjab university, Christ universities में आते, फिर हम ये बात कर रहे होते, बट अभी Class 12 के बोर्ड एग्जाम्स तो हो गए हैं पोस्टपोन, तो ये बात अभी करनी, इस समय करनी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जब तक college admissions खत्म नहीं हो जाते, मैं तुम्हारा गाइड बन के इसी चैनल पे तुम्हें गाइड कर रहा हूँ। जितने भी universities, you name any university all over India, India के अंदर ही बात करेंगे, all over all over India universities के अंदर मैं तुम्हें गाइड कराऊंगा। अगर चैनल पे नहीं हो सब्सक्राइब करो, सेशन को लाइक कर दो, अगर कमेंट में कोई भी क्वेरी है कॉलेज एडमिशन से रिलेटेड कमेंट में बता दो। ऑल ओवर इंडिया यूनिवर्सिटीज की कोई भी कॉलेज में तुम्हें जाना हो ना, पूछ लो कमेंट करके, मैं उसका रिप्लाई दे रहा हूँ। तो एक और अप्रोच, ये अप्रोच तो हो गई हमें भैया कोर्स सेलेक्ट करना, नहीं, ये कोर्स सेलेक्ट करने वाली अप्रोच जो है ये हो गई आउटडेटेड, ये पुराने जमाने की अप्रोच है। अब हम बात करेंगे न्यू अप्रोच की। न्यू अप्रोच क्या बोलती है, sir in reality you must focus on getting the best college. तुम बोलोगे एकदम कोर्स के बारे में सोचना छोड़ दें, मैं कहूंगा हाँ, मैं कहूंगा हाँ भाई, कोर्स के बारे में सोचना छोड़ दे, छोड़ दे मतलब छोड़ दे। You have to focus on getting the best of the colleges in India. देखो यार आफ्टर Class 12 के बारे में मैं बताता हूं तुम्हें क्या है।
अगर तुम अभी सोच के बैठोगे ना, नहीं यार मेरा ना इंटरेस्ट जर्नलिज्म में बहुत ज्यादा है, देखो यार reality में वो इंटरेस्ट नहीं है, वो तुम्हारा माइंड बोल रहा है, तुमने कहीं से सुनी सुनाई बात से तुम्हें रियलाइज हो रहा है कि नहीं यार जर्नलिज्म देखने में बहुत, सुनने में बहुत अच्छा लग रहा है, देखने में उसका कॉलेज बड़ा ल्यूक्रेटिव लग रहा है, तो मुझे जर्नलिज्म ले लेना चाहिए। फिर मेरे भाई बहन ने भी बोल दिया कि नहीं जर्नलिज्म का स्कोप बहुत ज्यादा है इन फ्यूचर। तो इन सब बातों से without any verification, without any research, without any analysis, ये सब बातें तुम्हारे दिमाग में आई हैं और हो सकता है यार आई भी हो, और इसमें कोई गलत बात नहीं है। बट देखो ना, तुम्हारी जो स्टैंड पॉइंट है, जो तुम्हारा व्यू पॉइंट है, वो बहुत ही एक सिंगल साइडेड रह गया, मल्टीपल पर्सपेक्टिव से तुम सोच नहीं पा रहे हो। इन शॉर्ट मल्टीपल कोर्सेज के बारे में तुम जान नहीं पा रहे हो, एक कोर्स के बारे में तुमने सुनना और उसको ही अपना एक अंधे से ड्रीम बना दिया कि हाँ यार ये मेरा ड्रीम है, तुम्हें पता भी नहीं वो कोर्स तुम्हारे लिए बना या नहीं बना, पर हाँ तुमने एक ड्रीम बना दिया। तो यार उस चक्करों में हमें नहीं पड़ना है, हमें कोर्स नहीं डिसाइड करना, हमें इंडिया के अंदर आफ्टर Class 12th जितने भी कॉलेजेस हैं, minded when I say this, engineering के अलावा यहां पे मैं बात कर रहा हूं, यहां पे मेजरली ह्यूमैनिटीज और कॉमर्स के स्टूडेंट्स की बात हो रही है, इन शॉर्ट नॉन इंजीनियर्स की बात हो रही है, तो जो आई I T JEE, फिर अपना नीट, इन सब के बारे में बात नहीं हो रही। बात यहां पे ये हो रही है जितने भी तुम्हारे Delhi university, Christ university, non engineering courses है, BCom, BBA, philosophy honours, political science honours, इन सब की अगर बात करो ना तो कॉलेज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, इरिस्पेक्टिव तुम कोई भी कोर्स ले रहे हो। आगे आने वाली वीडियो में मैं तुम्हें बताऊंगा ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं। अब पहली बात तो यहां पे यह समझने की जरूरत है कि why we must aim for the best college. क्यों? क्योंकि अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा है यार, जितना better college उतनी ज्यादा अपॉर्चुनिटीज। फिर सेकंड हो गया ब्रांड वैल्यू। ब्रांड वैल्यू मतलब यार जितने भी मेजर मेजर कॉलेजेस हैं, जितने भी ओल्ड कॉलेजेस होते हैं ना, उनकी ब्रांड वैल्यू बहुत ज्यादा होती है, वहां पे कंपनीज बहुत अच्छी आती हैं। अगर तुम बोलते हो मैं वहां का एलुमनाई हूं या मैं वहां पढ़ता हूं, मैं North Campus Ramjas College का एलुमनाई हूं, मैं हिंदू कॉलेज, हंसराज कॉलेज, SRCC का एलुमनाई हूं, मैं वहां पढ़ के आ चुका हूं, तो तुम्हारी यार कॉलेज की ब्रांड वैल्यू की वजह से तुम्हारी ब्रांड वैल्यू भी, पर्सनल ब्रांड जिसको तुम बोलते हो, वो भी इंक्रीज हो जाता है, राइट। फिर हम आ जाते हैं नेटवर्क। यार जितना पुराना कॉलेज, जितना रिनाउंड कॉलेज, उतना ज्यादा अच्छा नेटवर्किंग अपॉर्चुनिटीज तुम्हें मिलती है। मल्टीपल कॉलेजेस के एलुमनाइज के साथ तुम डिस्कस कर रहे होते हो, तो ये कॉलेज का अच्छा होना एक अच्छा नेटवर्क बनाने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, राइट। फिर आगे प्लेसमेंट्स। भैया असली में तो माल क्या है, पैसा क्या है, क्या कमाने वाले हो, क्या करने वाले हो, आफ्टर ग्रेजुएशन जॉब करने वाले हो तो कहां करने वाले हो, कौन कौन सी कंपनीज में इंटर्नशिप करी है कॉलेज लाइफ में, तो यार वो प्लेसमेंट्स बहुत ज्यादा मैटर करने लग जाती है। एक यहाँ पे एक एडवाइस है यार, जब भी तुम कॉलेज की प्लेसमेंट्स के बारे में जानो ना, कहीं इधर उधर गूगल पे ऐसे सर्च मत कर दो कि हिंदू कॉलेज प्लेसमेंट्स, ऐसे नहीं। अगर हिंदू कॉलेज, delhi university का एक बहुत रिनाउंड कॉलेज है हिंदू कॉलेज, वहां की मेरे को प्लेसमेंट चेक करनी है तो मैं हिंदू कॉलेज की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाऊंगा और उनकी प्लेसमेंट रिपोर्ट देखूंगा, लेटेस्ट प्लेसमेंट रिपोर्ट। तो यार उसमें तुम्हें पता लग जाएगा कि हाँ यार इतने इतने कॉलेजेस में ये ये कंपनीज आती हैं, इतना highest package, average package, lowest package, कौन कौन से कोर्सेज के बच्चे इन प्लेसमेंट प्रोसेस में पूरा बैठते हैं। तो यार इन सब के बारे में तुम्हें कॉलेज वेबसाइट्स पे पता करना चाहिए, ऑफिशियल कॉलेज वेबसाइट्स पे, राइट। तो प्लेसमेंट हो गया। फिर हो गया क्राउड। क्राउड का मतलब क्या है भैया, कैसे लोग मिल रहे हैं, दिल्ली के लोग ज्यादा मिल रहे हैं, मुंबई के लोग ज्यादा मिल रहे हैं, ऐसे तो नहीं कम्युनिटी अपनी अलग बना दी है, तुम्हें आइसोलेट कर दिया उन बच्चों ने। जैसे दिल्ली में तो ऑल ओवर इंडिया के बच्चे आते हैं, मुंबई में ऑल ओवर इंडिया के बच्चे आते हैं, बैंगलोर, ऐसे मेट्रोपॉलिटन में मेट्रोपॉलिटन हब्स बोलते हैं इनको। बेसिकली अगर मेट्रोपॉलिटन सिटीज में तुम्हारे सारे के सारे कॉलेजेस अगर होते हैं ना और तुम वहां पढ़ रहे होते हो तो नेटवर्क अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा है, प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा है और क्राउड ओवरऑल जो क्राउड स्टैचर ऑफ सोसाइटी होता है वो बहुत हाई लेवल तुम्हें मिलता है, which is a very good place to be in, which is a very good place to learn from. सही है। तो यार अच्छा कॉलेज होना मैं तुम्हें बता दिया। अब देखो यार इस केस में जो मैंने बताया ना अपॉर्चुनिटीज, ब्रांड वैल्यू, प्लेसमेंट्स, फिर आपका नेटवर्किंग, क्राउड, इन सब में कहीं भी कोर्स की बात करी नहीं, कहीं भी हमने कोर्स की बात नहीं करी। इसका मतलब यह है इस कॉलेज के अंदर, अब मैं तुम्हें एक बहुत बढ़िया एग्जांपल बताने वाला हूं, उसको ध्यान से समझना। ये मैंने पर्क्स बता दिए कि जब तुम अच्छे कॉलेज में जाते हो तुम ये ये चीजें एक्सपेक्ट कर सकते हो वहां पे, और किसी भी कॉलेज की वेबसाइट पे चले जाना तुम्हें इन सब के बारे में डिटेल एनालिसिस मिल जाएगा कि भाई अपॉर्चुनिटीज कैसी है, प्लेसमेंट कैसी है, सोसाइटीज कैसी है, एंड सो ऑन, राइट। अब एक बहुत ही बड़े हाइपोथेटिकल एग्जांपल लेते हैं और ये reality एग्जांपल है, ये मेरा टेस्टिफाइड एग्जांपल है। इस एग्जांपल को मैंने टेस्ट कर रखा है by going to the Ramjas college placement, पूरा रिपोर्ट मैंने देखी थी और मैंने एनालाइज किया कि यार एक इंसान ने बीए, नॉर्मल बीए प्रोग्राम वो परस्यू कर रहा है, ध्यान से सुनना, नॉर्मल बीए प्रोग्राम परस्यू कर रहा है, बीए प्रोग्राम की जो कट ऑफ है ना वो है 90%। हाइपोथेटिकल ले लेते हैं कि एक बंदा 90% लेके आया Class 12th में और उसका बीए प्रोग्राम में हो गया Ramjas College में। अब तुम बोलोगे सर बीए प्रोग्राम तो मैंने कभी कोर्स नहीं सुना। Exactly, it's a non popular course, इतने ज्यादा बच्चे उसको नहीं लेते और नॉर्मली कट ऑफ उसकी कमी जाती है। बट वो कहलाएगा कहां का, भैया हम तो North Campus के स्टूडेंट हैं, हम तो Ramjas College के स्टूडेंट हैं, हम तो 100 साल पुराने कॉलेजेस में एडमिशन लेके आए हैं, हम पढ़ते हैं Ramjas College में। पहली बात। दूसरी बात, एक बच्चे ने ली बीकॉम ऑनर्स Ramjas College में, बीकॉम ऑनर्स की कट ऑफ जाती है 98%, highly rated course, most rated course, सबसे ज्यादा डिमांड जिस कोर्स की है BCom honours. But at the end of the day कहेगा वो यही कि नहीं मैं पढ़ता कहां पे हूं, मैं पढ़ता हूं Ramjas College में। तुम मानोगे नहीं, तुम इन दोनों की प्लेसमेंट रिपोर्ट चेक कर लेना, जो अपॉर्चुनिटीज बीकॉम ऑनर्स वालों को Ramjas College के अंदर मिलने वाली है वो ही सेम अपॉर्चुनिटीज ऑलमोस्ट 99% वही सेम अपॉर्चुनिटीज बीए प्रोग्राम वाले को Ramjas College के अंदर मिलने वाली है। कंक्लूजन सिर्फ इतना सा है, कॉलेज का नाम, कॉलेज की अपॉर्चुनिटीज, कॉलेज के अंदर क्या-क्या चीजें तुम्हें एक्सपीरियंस करने को मिल रही हैं वो ज्यादा रेलेवेंट है वर्सेस तुम कौन सा कोर्स यहां पे अडॉप्ट कर रहे हो। अब Class 12 में तुम्हें पता है तुम बीए प्रोग्राम करने वाले हो, बीकॉम ऑनर्स करने वाले हो, तुम्हें नहीं पता। तुम्हें इन दोनों के कोर्स स्ट्रक्चर पढ़ के भी नहीं पता लगेगा कि तुम करने वाले हो या नहीं करने वाले हो, तुम्हारा इंटरेस्ट लाए करता है या नहीं लाए करता। इसलिए अपने को अभी ये सोचना, आप देखो यार 90% वर्सेस 98% जमीन आसमान का फर्क है। तुम कहोगे सर 90% तो चलो एक बार को मैं एम कर लूं, 98% कैसे लेके आऊं? मैं वही तो कह रहा हूं, यही तो बच्चे गलती कर लेते हैं, 90% लेके आते हैं और बोलते हैं नहीं हमारा तो कोई होप ही नहीं है जी। They always look for better courses, best colleges. What they must look for, जो तुम्हें अभी सोचना है कि मेरे को बेस्ट से बेस्ट कॉलेज मिल जाए, कोर्स देखी जाएगी। बीए प्रोग्राम करो, बीकॉम ऑनर्स करो, you won't believe when I say this, तुम दोनों की वर्थ, दोनों स्टूडेंट की वर्थ, जो जो बीकॉम ऑनर्स कर रहा है, जो बीए प्रोग्राम कर रहा है, इन दोनों स्टूडेंट की वर्थ अगर वो Ramjas College में है तो सेम है बाबा।
सेम वर्थ है, मैं बता रहा हूं सेम है, ठीक है जी। ऐसे किसी भी कॉलेज का तुम रैंडम एग्जांपल ले सकते हो। पर हाँ, अगर बोलो नहीं सर एक बच्चा कर रहा है बीए प्रोग्राम Ramjas College में, बीकॉम ऑनर्स कर रहा है एसआरसीसी में, तो मैं ऑब्वियसली कहूंगा since SRCC is a better college than Ramjas college, तो बीकॉम ऑनर्स एसआरसीसी वाले की वर्थ ज्यादा है। सिमिलरली बोलोगे सर Ramjas College में कोई बीकॉम ऑनर्स कर रहा है वर्सेस एसआरसीसी में कोई बीकॉम ऑनर्स कर रहा है, तो मैं बोलूंगा ऑब्वियसली एसआरसीसी में जो बीकॉम ऑनर्स कर रहा है उसकी वर्थ ज्यादा है, उसको ज्यादा अपॉर्चुनिटीज मिलेगी एंड सो ऑन। मैं यहां पे एक कॉलेज की बात कर रहा हूं, अगर मैं कॉलेज टारगेट अच्छा कर रहा हूं ना, तो इरिस्पेक्टिव कोई भी कोर्स हो वो मेरे ही नैया पार करवा देगा।